Hello guys, welcome back to my channel. आज हम बात करने वाले हैं आर्ट्स सेक्शन के HISTORY सब्जेक्ट के first chapter, that is FIRST FARMERS. Chapter का नाम ही FIRST FARMERS है। And as you can name से आप suggest like you know guess कर सकते हो कि इसमें आप क्या पढ़ने वाले हो। तो बेसिकली इस चैप्टर में हम लोग जो स्टोन एज, स्टोन एज जो हमारा है, जो, जो पीरियड ऑलरेडी थ्री पार्ट्स में डिवाइडेड है, मेसोलिथिक, पेलियोलिथिक एंड नियोलिथिक। सो कैसे हम मेसोलिथिक तक जो थे, हम लोग जो केव्स वगैरह में रहते थे और जो हम हंटर गैदरर्स थे, यानी हम वॉन्डरर्स थे, हम घूमते रहते थे एक जगह से दूसरी जगह हंटिंग करते करते। सो वो स्टेज से नियोलिथिक में कैसे हम आए और कैसे सेटलर्स यानी कि विलेज सेटलिंग की तरफ कैसे हम बढ़े और कैसे वो सिटीज वगैरह बढ़ते, उसका एक छोटा सा समरी टाइप ये पूरा चैप्टर है। अलग-अलग कौन से सिविलाइजेशन रहे हैं दुनिया में जो बहुत ही पॉपुलर रहे हैं, उसके बारे में हम यहाँ पे पढ़ेंगे। वो हम बेसिक पूरा हम एक टाइमलाइन को ट्रैक करेंगे and that is all about the chapter. हमने कॉमर्स सेक्शन से हमारा स्टार्ट कर दिया है पढ़ाई इस साल का। आर्ट्स सेक्शन का HISTORY सब्जेक्ट मैंने सबसे पहले लिया है। सो लेट्स जस्ट स्टार्ट। अगर आप नए सब्सक्राइबर हो या आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से जल्दी SUBSCRIBE करिए। और अगर आप मेरे पुराने स्टूडेंट हो तो आपको पता ही है वीडियोस कैसे रहते हैं, लर्निंग कैसे होती है हमारी। सो शेयर करिएगा एंड, uh, आप नए नए बहुत सारे टेक्निकल वर्ड्स आने वाले इस चैप्टर के अंदर। कुछ वर्ड्स होंगे जो आप पहली बार देख रहे होंगे, कुछ वर्ड्स होंगे जो आपने पहली बार सुने होंगे, तो वो सारे लिख के रखिए, लिखते जाइए। एंड ऑल्सो आप सबको पता होगा कि चैप्टर्स कितने लेंदी होते हैं ऑलरेडी, एंड मेरा एक्सप्लेनेशन, मेरा टीचिंग कितना डिटेल में होता है। सो, आपको ये कंपलसरी नहीं है कि पूरा वीडियो एक साथ देखना है, आप इसे टू पार्ट्स और मैक्सिमम थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके देख सकते हैं। फोर्टी मिनट्स कम, कम से कम आपका अटेंशन पीरियड होना चाहिए। सो, मेरा ऐसा मानना है कि आप फोर्टी मिनट्स के अनुसार वीडियो को देखिए, या सिंपली जब दो दो पेजेस खत्म होते हैं मेरे चैप्टर के अंदर, उस हिसाब से आप स्टॉप करिए, उस टॉपिक पे स्टॉप करिए। जैसे एक टॉपिक खत्म होता है आप स्टॉप करिए और कुछ देर बाद आप वापस से कंटिन्यू करिए। सो, ये मेथड आपको अपनाना है। ये चीजें मैं पहले भी बता चुका हूं, लेकिन कुछ लोग जो पहली बार मेरा वीडियो देख रहे हैं उनके लिए मैं बात कह रहा हूं कि आपके पास ऑप्शन है स्टॉप करके, पॉज करके बाद में वीडियो कंटिन्यू करने का। ओके, सो ये चीज आप देखिए, एक साथ आपको देखना कंपलसरी नहीं है। ओके, ये चीज समझिए जरा सा। एंड, बुक लेके बैठिए, उस बीच में आप रीडिंग कर लीजिए। पीडीएफ अगर आपके पास नहीं है तो मैं ये पीडीएफ, टेक्स्ट बुक पीडीएफ का डिस्क्रिप्शन में लिंक डालूंगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। Okay, now let's just quickly start, not waste further time. Let me share the text book with you guys. History का पहला चैप्टर FIRST FARMERS हम करने वाले हैं। As you can see, as you can see the text book आपको दिख रहा है। एंड let me quickly थोड़ा सा मैं इसको रीअरेंज कर देता हूँ। Okay, this is better. So FIRST FARMERS, as I already told you, chapter में हम क्या देखने वाले हैं, let's just dive in, direct start करते हैं। पहला पार्ट है RIVER VALLEY CIVILIZATION। तो ये नाम आपने पहले भी पढ़ा हुआ होगा, आपके पहले के लोअर uh, स्टैंडर्ड्स में आपने एक्चुअली पढ़ा होगा। लास्ट ईयर तो हमने नहीं देखा, लास्ट ईयर की HISTORY बहुत ही अलग सी थी। सो, ये आपने जो देखा होगा लोअर स्टैंडर्ड्स में देखा होगा, सिक्स्थ फिफ्थ के आसपास, सेवन्थ के आसपास, RIVER VALLEY CIVILIZATION, यानी दुनिया में जितनी भी सिविलाइजेशंस के बारे में हमने पढ़ा है, सेटलमेंट वाले लोगों के बारे में पढ़ा है, वो हर एक की हर एक सिविलाइजेशन रिवर के आसपास हमें मिली है। तो वो कौन सी थी, चार मोस्टली लाइक सबसे फेमसली जो आती है, उसके बारे में हम यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ेंगे। चैप्टर चालू होने से पहले आपको उसका एक छोटा सा ये जो पैराग्राफ अभी फर्स्ट पेज पढ़ेंगे उसमें इंट्रोडक्शन है, पूरे चैप्टर में क्या हम देखने वाले हैं। Okay, let's just start. Homo habilis made the first stone tools. तो फर्स्ट सबसे सिंपल इंफॉर्मेशन जो आपको पता ही है कि होमो हैबिलिस जिसे कहते हैं, that is अपने हाथों को इस्तेमाल करने वाला इंसान, अपने हाथों को इस्तेमाल करने वाला स्पीशीज हम बन चुके थे। हैंडी मैन भी उसे कहा जाता है, हैंडी मैन भी उसे कहा जाता है, जो अपने हाथों का स्किलफुल इस्तेमाल कर सके। So Homo habilis was the first जिसने स्टोन टूल्स का इस्तेमाल करना स्टार्ट किया था। This tools were useful only for simple jobs like scraping meat from the hides of dead animals, splitting bones to extract marrow, breaking nuts etcetera. To strike the stone with just enough impact and to remove flakes from a stone in order to shape a tool was the mankind's first big step in the field of technology. तो अब कह रहे हैं कि वो जो स्टोन थे उसके बहुत ही सिंपल यूजेस थे, जैसे कि आ, आ, जानवर जो मरा हुआ है उसकी स्किन निकालना, उसे हाइड कहा जाता है, याद रखिएगा, हाइड्स ऑफ डेड एनिमल्स। तो वो स्किन काट के अंदर का मीट निकालना, ये सब सिंपल सा काम। बोन जो होती है, बोन के अंदर मैरो होता है जिसे खाया भी जाता है, बोन मैरो, मैरो निकालना, एक्सट्रैक्ट मैरो, नट्स को तोड़ना, समझो कोकोनट को तोड़ रहे वो लोग, तो ये सारी चीजों के लिए, सिंपल चीजों के लिए स्टोन का इस्तेमाल किया था। स्टोन को मारना और उसके छोटे छोटे टुकड़े जो निकलते हैं उससे उससे टूल्स बनाना, शेप करना, ये सारा उन्हा उनका जो था वो पहला स्टेप था टुवर्ड्स टुवर्ड्स टेक्नोलॉजी। मतलब ये हम लोग कुछ चेंज करें, टेक्नोलॉजी मतलब इलेक्ट्रॉनिकल आइटम ही नहीं होती है, आप ये जो इनोवेशन करते जा रहे हो, आप ये जो टेक्निक्स इस्तेमाल करते जा रहे हो, उसको भी हम टेक्नोलॉजी कहते हैं। ओके, तो ये कह रहे हैं कि जब उन्होंने वो शार्प टुकड़े जो टूट रहे थे उससे उन्होंने टूल्स बनाना शुरू किया, उसको शेप देना शुरू किया। वो हमारा पहला स्टेप था towards technology. The later species of mankind after Homo habilis were more evolved. तो सीधी सी बात है, होमो हैबिलिस के बाद ज्यादा इवॉल्व होमो इरेक्टस वगैरह आए और आज हम होमो सेपियन सेपियंस कहे जाते हैं। They advance human technology much further. तो हम लोग ने और आगे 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 और जितना आगे इवोल्यूशन हो और बेटरमेंट करते गए। Through close observations of seasonal cycles in the nature, the Mesolithic people could domesticate various plants and animals. तो एकदम सिंपल, उन्होंने जो मेसोलिथिक टाइम पे जो थे, होमो हैबिलिस वगैरह जो थे, उन्होंने उन्होंने ऑब्जर्वेशन किया, सिंपल ऑब्जर्वेशन किया कि अच्छा बारिश हो रही है, अच्छा ये बारिश हो रही है, ओके आफ्टर सम टाइम ठंडी बहुत लग रही है, okay after some time change हो रहा है, स्प्रिंग आ रहा है, समर आ रहा है। सो ये ऑब्जर्वेशन के थ्रू, सीजनल पैटर्न के थ्रू उन्होंने अलग अलग प्लांट्स कौन से कब अवेलेबल होते हैं एंड एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना चालू किया, यानी गोट्स, डॉग, शीप, ये सारे को अपने काम के लिए, अपने फायदे के लिए इस्तेमाल करना चालू किया। डोमेस्टिकेशन उसे कहा जाता है। It resulted into the rise of Neolithic age. तो सबसे पहले तो मेसोलिथिक, नियोलिथिक ये वर्ड्स आप पहले भी पढ़ चुके हैं, लेकिन फिर से आपको बता देता हूं। मेसो यानी मिडिल वर्ड इस्तेमाल होता है। Let me let me write it down, let me write it down for you guys. Stone age जो हम कहते हैं, जिसे स्टोन एज जिसे हम कहते हैं, वो थ्री पार्ट्स में उन्होंने डिवाइड करके रखा हुआ है। स्टोन एज को थ्री पार्ट्स में उन्होंने डिवाइड करके रखा हुआ है। सो ओल्ड वाला यानी पैलियोलिथिक, पेलियोलिथिक, पेलियोलिथिक, लिथिक का मतलब स्टोन, लिथो मतलब स्टोन होता है, इसका मतलब स्टोन होता है। ओल्ड स्टोन एज, इसका मतलब ओल्ड होता है, ओल्ड स्टोन एज पेलियोलिथिक। फिर आता है जो वर्ड हमने पढ़ा मेसो, मेसोलिथिक यानी कि मिडिल, मेसो का मतलब ही मिडिल होता है, middle, middle, middle stone age इसका मतलब। एंड फिर आता है न्यू, नियो, नियो मतलब न्यू होता है, ओके सो नियोलिथिक। सो ये एज मतलब उन्होंने एक टाइम पीरियड को डिवाइड करके रखा है कि जिस किस बेस पे डिवाइड किया है ये भी आप पहले पढ़ चुके हो, जिस हिसाब से हमें टूल्स मिले थे। पेलियोलिथिक में सिंपल स्टोन का इस्तेमाल करना शुरू किया था, उसे स्टोन टूल्स कहते हैं बेसिकली। एंड मेसोलिथिक में थोड़ा सा उसको हमने और बेटर शेप वगैरह देके यूज करना शुरू किया था। नियोलिथिक में हमने एकदम ही उसे शार्प, स्मूथ एंड अलग तरीके के टूल्स हमने बनाना शुरू कर दिया था स्टोन के। सो ये सब यहाँ पे उस बेसिस पे हमने उसे बांट के रखा हुआ है, स्टोन एज को पूरा हमने डिवाइड करके रखा हुआ है। तो यहाँ उन्होंने कहा कि कैसे हम लोग मेसोलिथिक से नियोलिथिक के जोन में जाते हैं जब हमने सीख लिया डोमेस्टिकेशन करना एनिमल्स और प्लांट्स को। ऐसा cultivation and pastoralism, that is animal husbandry, became a way of life for Neolithic people. तो अब नियोलिथिक वालों के लिए लाइफस्टाइल चेंज हो गई, कल्टीवेशन करने लग गए, प्लांट्स का डोमेस्टिकेशन यानी कि वो प्लांट्स को कंट्रोल करके अपने हिसाब से क्रॉप्स उगाने लगे। इन शॉर्ट ये कह रहे हैं हमें एग्रीकल्चर करना हम सीख गए। कल्टीवेशन पैस्टोरलिज्म, पैस्टोरलिज्म वो होता है बेसिकली एनिमल हस्बेंड्री, यानी जानवरों को हमने पाल रखा है, उनको हम लोग घास वगैरह खिलाते हैं, उनसे फिर हम लोग दूध वगैरह लेते हैं, मीट वगैरह लेते हैं। तो ये हम जो कर रहे हैं इस लाइफस्टाइल को पैस्टोरलिज्म कहा जाता है। It was the end of nomadic semi nomadic life for them. तो नोमैडिक वर्ड का मतलब क्या होता है, तो ये सारे वर्ड्स आप अपने आप ही खुद मार्क करके लिखते जाइएगा। नोमैडिक कल्चर यानी कि जो घूमने फिरने वाला कल्चर था, नोमैडिक, नोमैड ट्राइब्स, नोमैड उसे कहा जाता है। नोमैड यानी कि जो घूमते फिरते रहते हैं, वो एक जगह पे फिक्स नहीं रहते हैं। So nomadic and semi nomadic, semi nomadic क्यों? क्योंकि ऑलरेडी काइंड ऑफ हम लोग घूमना फिरना बंद कर रहे थे, तो nomadic and semi nomadic life जो थी वो पूरी तरह से एंड हो गई और अब हम लोग सेटल होने लग गए एक ही जगह पे। Settled villages came into being. The archaeological evidence shows that systematic agriculture began some 12,000 to 11,000 years ago. तो ये आप लिख के रखिएगा, देखिए ये HISTORY में डेट्स वगैरह बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत जरूरी है। तो सिस्टमेटिक एग्रीकल्चर हमने करीबन 12,000 से 11,000 साल पहले शुरुआत की थी। Beginning of agriculture and rise of settled villages are the two phenomena that are inevitably associated with each other. So अब कह रहे हैं कि एग्रीकल्चर और सेटलमेंट दोनों एक साथ जाते हैं, तो एकदम सिंपल सी बात है। देखिए एग्रीकल्चर एक एक दिन का काम नहीं है, दो दिन का काम नहीं है, महीने महीने लगते हैं उसके लिए, साल साल लगते हैं उसके लिए, राइट। तो अब जो घूमने फिरने वाले लोग थे, हम लोग जो घूमते फिरते थे और अपना खाना वगैरह चलाते थे, अब हम एग्रीकल्चर करने लग गए, तो अब हम जगह छोड़ के जा नहीं सकते, अब हम घूम नहीं सकते हैं, तो अब हमें सेटल होना कंपलसरी हो गया एक तरह से, क्योंकि हमारा एग्रीकल्चर अब उसे देखना है, उसका ध्यान रखना है, उसको you know उगाना है वगैरह जो भी सब उसको करना है, एग्रीकल्चर प्रोसेस करना है, तो उसके लिए हमें एक ही जगह रुकना जरूरी हो गया। सो सेटलमेंट और एग्रीकल्चर ये साथ में जाते हैं, ऐसा ये कह रहे हैं। The progress in the techniques of systematic cultivation resulted in the rise of the most ancient river valley civilization. और जैसे जैसे इसके अंदर हम प्रोग्रेस करते गए, बहुत ही बेटर और होते गए, हमारे यहाँ पे RIVER VALLEY CIVILIZATIONS आने लग गई जो NEOLITHIC AGE की है। River valley civilization grew in four regions of the world. तो मैंने स्टार्टिंग में आपको कहा मेन चार RIVER VALLEY CIVILIZATIONS बहुत ही ज्यादा जो मानी जाती है, तो चार अलग-अलग रीजन पे है। Those regions are Mesopotamia, Egypt, Indian subcontinent and China. तो ये जो जगह है ये आप पहले भी नाम सुन चुके हो, यही वो जगह है जहां पे आपको पहले, अ, सबसे पहले सेटलमेंट वाले लोग, सेटल्ड सिटी बना के एकदम विलेज वगैरह पूरा फॉर्म करके लोग मिले थे।
How did this all happen? कैसे हुआ ये? We shall briefly review in this chapter. तो देखिए ब्रीफली छोटे छोटे सेंस में रिव्यू करना है, खाली ज्यादा डिटेल में नहीं जाना है, क्योंकि आगे जितना और चैप्टर्स है उसमें आप कहीं ना कहीं इसको थोड़ा और डिटेल में पढ़ेंगे। यहां हम सिर्फ समरी वाइज पूरा चैप्टर को पढ़ने वाले हैं। So let's read. You would like to know मैं एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन क्या दी है। Scientists in the Bar Ilan University of Israel have found out that ancient people had attempted cultivation some 23,000 years ago. They have recorded its archaeological evidence from Ohala. Ohala एक जगह का नाम है। A Paleolithic camp site near the sea Galilee. Galilee एक सी का नाम है। ये आज के इजराइल कंट्री के यहाँ पे पड़ता है ये पूरी जगह। At Ohala, the evidence of barley, barley एक सीरियल था, and some other cereal seeds and fruits have been found along the traces of human occupation. There have been also few seeds of various weeds. These weeds are of evolved types and they are found only with cultivated crops. This fact confirms that the cereals found at Ohala were the remains of cultivated crops and not the wild variety. Additional evidence of grinding stones also came forth from the site. They were used to grind the cereals before cooking them. So अभी recently कोई research scientist वालों scientist वगैरह ने, बार इलान यूनिवर्सिटी के साइंटिस्ट वगैरह ने जो इजराइल के हैं, वहां पे उन्होंने इस पर्टिकुलर साइट पे पेलियोलिथिक, ओल्ड पेलियोलिथिक साइट जो थी वहां की, वहां पे उनको एक कल्टीवेशन का प्रूफ मिला है, जो डेटिंग उसका होता है कि 23,000 इयर्स पहले ही यहाँ पे हो चुका था। एंड uh, उन्होंने प्रूफ किया है कि because जो वीड्स का वैरायटी था वो थोड़ा सा इवॉल्व टाइप था, उससे उन्होंने प्रूफ किया कि ये नॉर्मल कोई ऐसी ही उगी हुई चीज नहीं है, ये यहाँ पे प्रॉपर कल्टीवेशन हो रहा था। बार्ली एंड अदर सीरियल्स वहां पे उनको एंड अदर फ्रूट्स वगैरह के वहां पे उनको एविडेंस मिले हुए हैं, और उनको ग्राइंडिंग यानी कि पीसना, आटे में कन्वर्ट करना, उसका भी एविडेंस मिला है। इससे साबित होता है कि उन्होंने खाना बनाने से पहले वो आटे में कन्वर्ट कर रहे थे। लेट्स रीड द फर्स्ट, हमारा फर्स्ट RIVER VALLEY CIVILIZATION कौन सा है? The valley of Euphrates and Tigris. तो ये दोनों रिवर के नाम है, नाम लिख लीजिएगा, यूफ्रेट्स एंड टिग्रिस, ये दोनों रिवर का नाम है। उसके बीच की जगह है मेसोपोटामिया। मेसो, मेसो का वर्ड पहले ही मैं बता चुका हूं, मिडल आपको, तो पोटेमिया का मतलब रिवर होता है, तो मेसोपोटामिया यानी दो रिवर के बीच की जगह। Ancient Mesopotamia included modern Iraq, Syria, as well as the western regions of Iran and southeastern regions of Turkey. So, uh, as you can also see the images, मैंने आपके लिए ये इमेजेस रखे हुए हैं। आ, आज के जमाने में मेसोपोटामिया जो जगह है वो कौन सी जगह होती है? तो Iraq, Syria, Iran and Turkey के आसपास की ये जो पूरी एरिया जो आपको दिख रही है, एंड स्पेसिफिकली दो रिवर के बीच में जो ये दिख रहा है, that is, that area is Mesopotamia. Mesopotamia is the Greek name of the region between the two rivers Tigris and Euphrates. तो मैंने आपको ऑलरेडी बताया टिग्रिस एंड यूफ्रेट्स रिवर का नाम है और ये ग्रीक नाम है मेसोपोटामिया, जिसका मतलब होता है दो रिवर के बीच में।
Meso means the middle one. Potamus means river. The region between two rivers is Mesopotamia. The Mesolithic people begin to stay in this region for longer times because of the availability of ample water. Also, both the rivers flooded annually, making the soil on the river banks very fertile. The camps of Mesolithic people developed into the first settled Neolithic villages. तो ये लाइन लिख लेंगे। तो यहाँ पे हमें बताया है कि मेसोलिथिक पीपल यहाँ पे रहना चालू किए, उन्होंने यहाँ पे रहना चालू किया एंड उन्होंने यहाँ पे रिवर का जो है, रिवर का जो है फ्लड होता है, जिसकी वजह से फर्टिलिटी आपको इनको मिल रही है। फर्टिलिटी मिलने से अब क्या हो गया कि यहाँ पर अब वो उगा सकते हैं चीजें, और मेसोलिथिक पीपल ने यहाँ पे रहना चालू किया और ये ही बन गए हमारे पहले नियोलिथिक विलेजेस, पहले सेटलमेंट्स नियोलिथिक, इनके ही जनरेशन आगे जाके नियोलिथिक के पहले सेटलमेंट बन गए। These first villages are dated to ten thousand, ten thousand years before common era. अब बीसीई वगैरह क्या है आपको पता होना चाहिए, ये सब हमने टेंथ में पढ़ा हुआ है, मैंने आपको बताया था, कहीं ना कहीं पढ़ाया था आपको ये। Okay, so before common era, before common era simple, इससे पहले बीसी बिफोर क्राइस्ट भी कहा जाता था, लेकिन आज के जमाने में, आज की तारीख में इसे हम बिफोर कॉमन ईरा कहते हैं। तो ten thousand years before common era, okay, so ये पहले नियोलिथिक विलेजेस, सेटल्ड विलेजेस का यहाँ पे हमें प्रूफ मिला है। The farmers in this villages grew wheat and barley, ये भी लिख के रखिएगा, वीट बार्ली दोनों ही सीरियल्स है जो हम खाते हैं। बार्ली को हिंदी में यहाँ पे हमारे यहाँ पे जौ, जौ कहा जाता है, जौ का पानी। बियर जो होता है, अगर आपको पता होगा, बियर जो होता है वो बार्ली से बनता है, माल्ट, उसे माल्ट भी कहा जाता है। So barley is a cereal एक तरह से। नाउ सेकेंड वाला जो हमारा है वैली ऑफ नाइल, EGYPT में। The country in the northern parts of African continent and in the valley of Nile River is Egypt. तो EGYPT कौन सी जगह है? तो अफ्रीका कॉन्टिनेंट में आता है नॉर्थ की तरफ, और नाइल रिवर, नाइल रिवर जो सबसे लॉन्गेस्ट रिवर है हमारी, नाइल रिवर के वैली में जो एक जगह है जिसे EGYPT नाम दिया गया है। नेपोलियन बोनापार्ट जो फ्रेंच जनरल थे, पहले जनरल माने जाते हैं, फ्रेंच रिवॉल्यूशन में सबसे आगे मिलिट्री में थे ये, और उन्होंने रिवॉल्यूशन में पार्ट काफी लिया था और काफी कब्जा वगैरह किया था उनकी टेक्निक्स की वजह से, और पहले जनरल बने थे, मिलिट्री जनरल बने थे, एम्परर बने थे एक तरह से फ्रांस के। So Napoleon Bonaparte had taken along many scholars from various fields during his invasion of Egypt in 1798. तो 1798 में जब नेपोलियन ने EGYPT पे यू नो इन्वेजन किया था, पहले के ज़माने में वो लोग इन्वेजन्स करते थे, अलग अलग जगहों पे रेड्स करते थे, जैसे हमारे यहाँ पे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में आपने सुना होगा मुगल्स आते थे, फिर दूसरे अफगानी आते थे, अलग अलग बार बार वो लोग रेड्स करने आते थे, इन्वेजन्स करने आते थे, राइट। सो ये वैसा ही कुछ है। सो नेपोलियन फ्रांस से EGYPT की तरफ इन्वेजन के लिए आते थे, तब उन्हें कुछ मिला था। They studied ancient remains in Egypt and published it. उन्होंने यहाँ का ये सब स्टडी करके पब्लिश किया था। This studies received a momentum because of the decipherment of Rosetta inscriptions. तो अब ये पूरा क्या है थोड़ा सा मैं आपको अलग से एक्सप्लेन करता हूं। नाउ रोजेटा, रोजेटा आपने नाम सुना है कि नहीं? I don't know. Rosetta एक जगह का नाम भी है, रोजेटा, रशीदा, रशीद भी उसे कहा जाता है। रोजेटा, रोजेटा स्टोन नामक एक हमें चीज मिली थी, as you can see the image. Rosetta stone हमें मिला था, उसके अंदर तीन अलग अलग भाषाओं में इंस्क्रिप्शंस थी, इंस्क्रिप्शंस थी। अब उसमें इजिप्शियन भाषा थी और सबसे इंपॉर्टेंट हेरियोग्लिफ्स थी। हेरियोग्लिफ्स वो होता है जिसमें पिक्चर, ये जो आप सिंबल जैसा दिख रहे हो, पिक्चर टाइप का स्क्रिप्ट होता है, जो पहले के प्रीस्ट एंड पहले के बहुत ही जो हायर लेवल वाले नोबल्स वगैरह थे वो लोग ही यूज करते थे, प्रीस्ट वगैरह खास करके यूज करते थे, कॉमन लोग नॉर्मल दूसरी भाषा में थोड़ा सा बात करते थे। सो, ये रोजेटा में तीन अलग अलग तरह की भाषाएं मिली थी, जिसको बाद में डिसाइफर, डिसाइफर यानी कि ये इसका मीनिंग हमें नहीं पता था। इजिप्शियन हेरोग्लिफ्स के मीनिंग हमें पढ़ना नहीं आता था, इजिप्शियन हेरोग्लिफ्स जो था हमें वो रीड करना नहीं आता था, वो अल्फाबेट्स क्या है हमें रीड करना नहीं आता था। तो जब ये रोजेटा स्टोन मिला था तब ब्रिटिशर्स ने, ब्रिटिशर्स ने रोजेटा स्टोन, ब्रिटिशर्स के, ब्रिटिशर्स ने फ्रांस को जब कब्जा किया था तो ब्रिटिशर्स ने रोजेटा स्टोन अपने कब्जे में ले लिया था, और तब ब्रिटिशर्स के लाइक ऑफिसर्स वगैरह ने उसे डिकोड किया था, उसे डिसाइफर कहते हैं, यानी कि पता लगाया कि अच्छा ये अल्फाबेट ये है, ये अल्फाबेट ये है। सो ये इस बेसिस पे हमने पूरा रोजेटा इंस्क्रिप्शन डिसाइफर कर लिया था और हमें हेरियोग्लिफ्स, इजिप्शियन हेरोग्लिफ्स यानी कि वो भाषा जो लिखी गई थी वो पढ़ने आ गया, जिसकी वजह से बहुत सारे जो EGYPT में वेरियस स्क्रिप्ट्स, वेरियस अलग-अलग जो, जो भी उनका डेटा था जो पहले हम पढ़ नहीं पा रहे थे, जो हमें पढ़ना नहीं आ रहा था, वो अब हमने डिकोड कर लिया। तो ये पूरा एक ओवरऑल एक स्टोरी यहाँ का मैंने आपको बता दिया कि कैसे हमें यहाँ की इंफॉर्मेशन मिली। Okay, let's read ahead. Map दिया है आपको बड़ा प्यारा सा, इसको थोड़ा सा जूम करके मैं आपको बताता हूँ। Let me let me let me let me zoom this. Okay, I guess थोड़ा सा ब्लर होते जा रहा है, बट हालांकि मैंने आपको अलग से दिखाया ही है, फिर भी मैं थोड़ा सा मार्क कर लेता हूँ यहाँ पे। uh, ये रहा दो river, I don't know if you can see this, there are this two rivers here, there are this two rivers here as you can see, Euphrates and Tigris. और ये येलो जो जगह है जो मैंने अभी रेड कर दिया, that is Mesopotamia. Okay, Mesopotamia ये है। ओके, एंड यहाँ यूरोप में फ्रांस यहाँ पे पड़ता है, फ्रांस यहाँ कहीं आता है, यहाँ से EGYPT की तरफ, यहाँ पे इन्वेजन के लिए नेपोलियन आए थे और ये EGYPT है। नाइल रिवर देखिए कितनी लंबी सी है ये, यहाँ तक देखो लॉन्गेस्ट रिवर। अफ्रीका के नॉर्थ तरफ EGYPT है और यहाँ पे ये जो सिविलाइजेशन है RIVER VALLEY CIVILIZATION EGYPT जिसका नाम है, यहाँ से नेपोलियन यहाँ पे आए थे जिन्होंने रोजेटा स्टोन यहाँ पे मिला था उनको। ओके, एंड, uh, बाकी के सिविलाइजेशन ये हमारा Indian continent civilization, Harappa civilization जिसे हम कहते हैं, एंड ये चाइना वाला सिविलाइजेशन HUANG HE रिवर के बाजू में, हुआंग, I don't know इसका प्रोनाउंसिएशन सही है कि नहीं, HUANG HE रिवर के यहाँ का सिविलाइजेशन। तो ये चार सिविलाइजेशन है, दो हम देख चुके हैं, बाकी के दो देखते हैं आगे। Let's read ahead. So the first, the first, the first, first, the first Neolithic villages in Egypt came into being at about 6000 before Common Era. तो यहाँ पर EGYPT में, EGYPT में कब पहला, पहला नियोलिथिक विलेज का ट्रेस बैक मिलता है हमें? 6000। तो ऊपर हमने क्या देखा था, पहले, आ, MESOPOTAMIA का, आ, देखा था हमने 11,000 years back, right, 11,000 before common era. तो यहाँ पे 6000 बिफोर कॉमन एरा हमने देखा था। तो हर एक का आप इंडिविजुअली, अ, प्लेस के अनुसार डेट याद रखिएगा। The beginning of agriculture in Egypt coincides with the same type. तो यहाँ पर, एग्रीकल्चर भी करीब उसी टाइम पे कोइंसाइड्स यानी कभी वही टाइम पे साथ में आता है। The first crops grown in this villages were wheat and barley. तो wheat and barley is the almost a common crop जो हर लोग हर एक सिविलाइजेशन ने उगाया था। ओके, बहुत ही कॉमन सा। थर्ड सिविलाइजेशन जो यहाँ पे है the valley of Huang He, Huang He ये रिवर का नाम है again. The valley of Huang He, he, he river is considered to be the region of origin of Chinese culture. तो ये इंपॉर्टेंट अगेन याद रखना कि चाइनीज कल्चर कहां से स्टार्ट हुआ, तो HUANG HE रिवर के यहां से स्टार्ट हुआ ऐसा माना जाता है। Chinese culture evolved here. Agriculture in the Neolithic villages of China began at about 7000 before Common Era. तो यहां पे कब चालू हुआ था? 7000 बिफोर कॉमन एरा चालू हुआ था। Wheat, foxtail millet, rice were grown by farmers in this village. तो यहाँ पे थोड़ा सा और डिफरेंट, आपको बार्ली नहीं मिला, वीट है, फॉक्सटेल मिलेट, अलग-अलग मिलेट्स होते हैं, जवार बाजरा जो होते हैं वो सब मिलेट्स के टाइप होते हैं अलग-अलग। सो फॉक्सटेल मिलेट होता है एक वो, एंड राइस यहाँ पे उगाने का हमें एविडेंस मिला हुआ है। Okay, let's read ahead. Fourth आपको दिया हुआ है valleys of Sindhu, Indus river, Sindhu, Sindhu river का नाम भी है जिसे इंदस रिवर के नाम से भी जाना जाता है, एंड सरस्वती इंडियन सब कॉन्टिनेंट। तो हमारे यहाँ पे जो पहले ओरिजिनल इंडियन सब कॉन्टिनेंट अगर पूरा बोले, जब पाकिस्तान अलग नहीं था तो वो पूरा अगर बोले तो तब की बात हो रही है यहाँ पे। The region of the valleys of Sindhu and Saraswati is now divided between India and Pakistan. अब, अब की जो अगर बात करें तो वो डिवाइड हो चुका है। HARAPPA सिविलाइजेशन के बहुत सारे साइट्स अब पाकिस्तान में पड़ते हैं। Okay, archaeological excavations at Harappa on the banks of Ravi in Punjab and Mohenjo-daro on the banks of Sindhu in Sindh indicate the existence of a fully developed civilization in the Indian subcontinent, which was dated in circa 3000 before Common Era. So यहाँ पे आपको सिंपल इंफॉर्मेशन दिया कि HARAPPA सिविलाइजेशन जो रवि, रवि एक रिवर का नाम है जो पंजाब में है, उसके बैंक्स में यानी रवि रिवर के बाजू में आसपास में HARAPPA सिविलाइजेशन मिला था। एंड सिंधु रिवर के बैंक्स, जो सिंध जगह है जहां पे रिवर सिंधु है, उसके बैंक्स में जो जगह मिली थी, सिटी एक छोटा सा मिला था मोहनजोदारो जिसका नाम है। ये पिक्चर में भी आपको ये देखने मिलेगा, मोहनजोदारो पिक्चर में उन्होंने ये सब थोड़ा बताया हुआ है। ये पहला फुल, फुल एकदम अच्छी तरह से सिस्टमेटिक चलने वाला सिविलाइजेशन का एविडेंस है, जो करीब करीब अप्रोक्सीमेट का मतलब होता है सिर, सिरका, सिरका अप्रोक्सीमेट 3000 बिफोर कॉमन एरा था, बिफोर 3000, 3000 साल पहले की बात है, before common era. Before common era मतलब अगर अभी के टाइम से बात करूं तो 2000 अपना अभी का ईयर ऐड कर दो, यानी 5000 इयर्स पहले HARAPPA सिविलाइजेशन लोग, लोग थे, मोहनजोदारो वाले लोग थे 5000 इयर्स पहले अप्रोक्सीमेटली, ऐसा इसका मीनिंग होता है। Okay, a number of archaeological sites of Neolithic villages have been now discovered. और अभी तो इसके बाद हमने काफी अलग-अलग बहुत सारे नियोलिथिक विलेजेस के साइट्स हमने डिस्कवर किए हैं। It proves that there were well settled villages in the Indian subcontinent as early as 8000 before Common Era. तो ये इससे प्रूफ होता है कि करीब 8000 कॉमन इरा, 8000 बिफोर कॉमन इरा से अलग-अलग जगहों पे पूरे इंडियन सबकॉन्टिनेंट पे नियोलिथिक विलेजेस सेटल हो चुके थे। There is a general consensus among the scholars that Harappan cities evolved from these early villages. ऐसा माना जाता है, देखिए हड़प्पन 3000 था, यानी पहले विलेज सेटलमेंट्स हो रहे हैं, पहले विलेज सेटलमेंट्स हो रहे हैं मेसोलिथिक वाले और जो नियोलिथिक में जा रहे हैं। सो HARAPPA और मोहनजोदारो ये जो जगह है वो बाद में आता है। इसमें आपको लॉजिक समझना है, 8000 मतलब पुराना, 3000 मतलब उससे बाद में आने वाला। ओके, टाइम लाइन उल्टा जा रहा है हमारा, 2000 मतलब 3000 से पहले वाला है। ओके, सो हम लोग उल्टा रिवर्स आ रहे हैं जब तक BCE लिखा हुआ है। I hope आपको ये कंसेप्ट पता है, आपने पहले के वीडियोस देखे हैं। ओके, डेट लाइन कैसे होता है। सो 8000 हमारा पहले, यानी कि तब जो सेटलमेंट्स चालू हुए थे वही जाके धीरे धीरे जब 5000 इयर्स आगे आ गए वो लोग, 3000 कॉमन ईरा के टाइम पे आ गए, बिफोर कॉमन ईरा के टाइम आ गए वो लोग, तब जाके हड़प्पन सिटीज, वही लोग हड़प्पन सिटीज में कन्वर्ट हो गए होंगे, ऐसा ये माना जाता है। Barley was the main crop, माना जाता है बार्ली मेन क्रॉप था, जैसे कि पहले ही मैंने आपको बता दिया। However wheat was also grown on a smaller scale. The first farmers in the villages were the first farmers of the Indian subcontinent. यहाँ पे जो पहले फार्मर्स थे वही पूरे इंडियन कॉन्टिनेंट के पहले फार्मर्स थे, जो हमारे चैप्टर का नाम है। They kept cattle and goat, sheep, ये सब वो लोग अपने पास रखते थे, फार्मिंग वगैरह में यूज करते थे, दूध वगैरह निकालते थे, रेयरिंग वगैरह करते थे, एनिमल हस्बेंड्री करते थे।
They lived in mud houses, ये लोग मड का घर बना के रहते थे। The archaeological sites at Mehrgarh in Balochistan, in, uh, आज की तारीख में पाकिस्तान में जो जगह है बलूचिस्तान, वहां पे मेहरगढ़ नामक एक साइट है जो, uh, काफी पुराना नियोलिथिक साइट हमारा माना जाता है हड़प्पन सिविलाइजेशन के लिए। सो ये यहाँ पे क्या मिला है हमें? Evidence of continuous human occupation from the Neolithic times to the rise of Harappan. So Neolithic से लेके हड़प्पन तक के कंटिन्यूअस टाइम में जो भी वहां पे हु-, हुआ था, ऑक्यूपेशन हुआ था, उसके प्रूफ हमें मिलते हैं। एंड मटेरियल कल्चर, हमें अलग-अलग मटेरियल कल्चर हमने देखे थे पहले के टेंथ वगैरह के चैप्टर्स में क्या-क्या हमें चीज मिला था, डांसिंग डॉल वगैरह वो सब चीजें याद है। सो ये सारी चीजें अलग-अलग हमें हड़प्पन साइट से मिली थी, जो आगे के चैप्टर्स में और डिटेल में आएगा। Okay, beginning, beginning of cultivation. So cultivation की शुरुआत। अब अगेन, अब हमने ये जो चार सिविलाइजेशन देखे उसको हमने ओवरऑल पूरा देखा। अब फिर से हम वापस से पीछे जा रहे हैं टाइम में, और अब फिर से बिगिनिंग ऑफ कल्टीवेशन कैसे हुआ रहेगा वो पूरी स्टोरी अब देखेंगे अलग-अलग सिविलाइजेशन की मिक्स करके। ओके, सो ये जरा चैप्टर का, अ, फ्लो समझिए कैसा है। चैप्टर का समरी पहले आया, समरी में हमने देखा चार सिविलाइजेशंस हैं। चार सिविलाइजेशंस में पूरा ओवरऑल उन्होंने बता दिया क्या हो रहा था, कि वो लोग सेटल हो रहे थे, कल्टीवेशन कर रहे थे, विलेजेस सिटीज में कन्वर्ट हो रहे थे। ये हमने पूरा पैटर्न देखा। अब हम लोग कल्टीवेशन कैसे स्टार्ट हुआ, वापस से उनके अंदर जा रहे हैं, बैक इन टाइम वापस से जा रहे हैं और हम लोग फिर से स्टार्ट कर रहे हैं रीड करना। Beginning of cultivation, agriculture production, तो कैसे शुरुआत हुई थी सारी ये। Transition from hunter-gatherer's life to the beginning of cultivation was a very slow process drawn over thousands of years. Beginning of cultivation is also the beginning of the Neolithic age. तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे। सबसे पहले ये आपको समझना है, हम लोग कहते हैं कि अरे हम लोग हंटर गैदरर्स से सीधा कल्टीवेशन में आ गए थे, तो ये कोई रातों रात वाली या चार दिन में होने वाला चेंज नहीं है। ये थाउजेंड्स ऑफ इयर्स लगे हमें, थाउजेंड्स ऑफ इयर्स लगे, हम उसमें से धीरे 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 इवॉल्व होके हम आए। जरा सोचिए जो इतने मिलियंस ऑफ इयर्स हमारे stone age, so palaeolithic stone age ही इतना बड़ा है। हमारा मेसोलिथिक हमारा चालू होता है जब हम लोग यहाँ पे आते हैं after 11,000 years before common era. So ये बहुत ही स्लो प्रोसेस है, हमने बहुत ही स्लो प्रोसेस। उसके पहले हम लोग ओल्ड स्टोन एज के हिसाब से स्टोन टूल्स भी हमारे इतने अच्छे नहीं थे, तो ये हमारे अंदर इवोल्यूशन बहुत ही स्लो प्रोसेस है। सो ये जो पूरा प्रोसेस है हंटर गैदरर्स से कल्टीवेशन तक का थाउजेंड्स ऑफ इयर्स में फैला हुआ है, और कल्टीवेशन की शुरुआत ही मानी जाती है NEOLITHIC AGE की। मतलब हमने अच्छे खासे स्टोन टूल्स बनाने के बाद कल्टीवेशन जब चालू किया तो मेसो से नियो में आ गए। ओके, तो कल्टीवेशन की शुरुआत ही NEOLITHIC AGE की शुरुआत मानी जाती है। It spans through 10,000 to 8,700 before common era. It may vary to some extent from place to place. This period marked the beginning of domestication of animals along with beginning of cultivation. Barley was the main crop in this period. Other crops were wheat and flaxseed. तो ये पूरा इंफॉर्मेशन आप कहीं ना कहीं अभी हमने पढ़ लिया है।
कहां से कहां तक, तो 10,000 से eight thousand seven, seven hundred before common era का पूरा जो एक टाइम है वो माना जाता है शुरुआत ये सारी चीजों की, जहां पे हमने एनिमल्स को डोमेस्टिकेट करना सीख लिया, जहां पे हमने कल्टीवेशन शुरुआत कर ली, जिसमें हम लोग क्या कल्टीवेट करते थे, बार्ली हमारा मेन क्रॉप था। इसके अलावा छोटे मोटे हमने देखा राइस, वीट, फ्लैक्स सीड्स, ये सारा चीज हम करते थे। ये यहाँ पर बक्से में आपको you would like to know में HUANG HE रिवर के बारे में थोड़ा बताया। HUANG HE रिवर का ट्रांसलेशन होता है येलो रिवर, क्योंकि वहां पे येलो कलर का सैंड, सिल्ट वगैरह वहां पे उसके अंदर पाया जाता है, जिसकी वजह से उसका कलर येलो दिखता है, इसलिए उसका नाम ये उन्होंने दिया था। उसका दूसरा मीनिंग मदर भी है और सिर्फ रिवर भी है। इससे बताते हैं कि चाइनीज कल्चर वाले उसे कितना इंपॉर्टेंस देते थे। तो ये एक बेसिक वहां पे इंफॉर्मेशन है, आप थोड़ा सा उसे रीड कर लीजिएगा, उसमें कुछ ज्यादा बताने जैसा नहीं है। Let's move ahead. These are the tools. ये, ये आपने, आ, आपके एसएससी के if I remember correctly sixth या सेवेंथ स्टैंडर्ड में ये आपको देखने मिलता है, सेम इमेज पूरा। ये अलग-अलग टूल्स है जो इस्तेमाल किए जाते थे। तो मेसोलिथिक टूल्स चेंज हो गए। हम जो पेलियोलिथिक में थे अलग तरह के स्टोन टूल्स यूज करते थे, मेसोलिथिक में कुछ अलग तरीके से करते थे, और इसको और बेटरमेंट बाद में हमने नियोलिथिक में कर दिया। तो ये मेसोलिथिक पीरियड के टूल्स है जिसमें हमने माइक्रोलिथ, माइक्रो यानी छोटा होता है, माइक्रो का मतलब छोटा होता है, ये वर्ड बहुत बार आने वाला याद रखिएगा, माइक्रो यानी छोटा होता है। तो यहाँ पे हमने अब क्या हो गया था, चेंज क्यों हुआ था मैं आपको बता देता हूँ स्टोरी पूरी एकदम छोटी बात एकदम। हमारा आइस एज, हमारे यहाँ पे आइस एज होता था पहले, तो हमारा पूरा जो स्टोन एज पीरियड है मैक्सिमम जो था और पेलियोलिथिक तक का स्टोन एज पूरा जो था वो पूरा आइस में बीता हुआ है, मतलब पूरा आइस एज था, अलग-अलग क्लाइमेट जो था कोल्ड पूरा क्लाइमेट था, और तब मैमोथ होते थे और बड़े-बड़े अलग-अलग, अ, जानवर होते थे, राइनोसरस होते थे, बड़े हैरी राइनोसरस होते थे बड़े-बड़े, वो सब होता था, आइस एज था। और जब आइस एज, आखिरी आइस एज खत्म हो गया, that was 11,000 years before common era, जब वो खत्म हो गया तब इंसान का रिक्वायरमेंट चेंज हो गया, बिकॉज बड़े-बड़े एनिमल्स अब, अब एक्सटिंक्ट हो चुके थे, मैमोथ वगैरह एक्सटिंक्ट हो चुके थे, और अब उनको जो टूल्स चाहिए वो अब छोटे एनिमल्स को पकड़ने के लिए टूल्स चाहिए, फिशिंग के लिए उनको टूल्स चाहिए। तब जाके रिक्वायरमेंट, जैसे नेसेसिटी बढ़ती, necessity is the mother of invention, ये एक कोट है। तो जैसे नेसेसिटी बढ़ी कि अब हमें कुछ अलग तरीके के टूल्स चाहिए जो शार्प हो, जो छोटी-छोटी चीजें पकड़ सके, जो छोटे एनिमल्स को पकड़ने काम आए, जो एरो थ्रो करने को काम आए, ये सब चेंजेस जो आने लगे, ये जब हम उसमें टूल्स में कन्वर्ट करने लगे, स्टोन्स को अपने हिसाब से चेंज करने लगे, वही पीरियड का स्टार्ट है मेसोलिथिक पीरियड हमारा। ओके, सो ये कुछ टूल्स यहाँ पे दिए हैं, फ्लूटेड कोर, मेसोलिथिक ब्लेड्स, अलग-अलग ब्लेड्स है, कटिंग वगैरह, स्किन कट वगैरह के लिए आता है। एरो हेड्स देखिए कैसे एरो के आगे हम ये लगाते थे, उसको हैफ्टिंग कहा जाता है, उसको बांध देना या ग्लू वगैरह से चिपका देना, तो उसे हैफ्टिंग प्रोसेस कहते हैं। सो ये एरोज है, ये फिश का हुक है, as you can see, let me mark this, ये फिश के हुक्स है, अलग अलग फिश पकड़ने काम आता था। और ये सेरेटेड नाइफ यानी कि ये पूरी आ, हमने नाइफ बनाई है हैफ्टिंग प्रो। देखिए बाय हैफ्टिंग, हैफ्टिंग यानी कि मैंने आपको कहा अलग अलग वहां पे धा, जैसे ये I don't know if you can see this but this is like ऐसा धारीला जैसा बनाने की कोशिश की है ये, तो उसको अलग अलग शेप देके चिपकाया गया है, काट के बांधा गया है। सो ये उस तरह से हमने एक नाइफ बनाई है कटिंग के लिए पूरा। तो ये टूल्स है कुछ। Let's let's move ahead. It is apparent that common prerequisites were present in Mesopotamia, Egypt, China and Indian subcontinent to initiate the onset of Neolithic age and agriculture. तो ये कहते हैं कि हमने देखा कि सब जगह पे नियोलिथिक चालू होने के लिए पहले से कुछ चीजें मौजूद थी, यानी कि पहले से यह सारे हम लोग टूल्स यूज करना जानते थे, पहले से हम लोग हंटिंग वगैरह जानते थे, तो मेसोलिथिक पहले से मौजूद था, वही नियोलिथिक में कन्वर्ट हो रहा है। Okay. The last glacial period in the history of our planet came to an end at about 12,000 to 11,000 years ago. जैसे कि मैंने आपको कहा लास्ट आइस एज हमारा जो था ग्लेशियल पीरियड उसे कहा जाता है, वो खत्म हो गया 11,000 से 12,000 साल पहले खत्म हो चुका था। एंड तभी से it was the start of a new epoch. New epoch यानी एक नया ईरा के अंदर एक नया टाइम चालू होता है, नया पीरियड चालू होता है, जिस पीरियड का नाम है होलोसीन पीरियड। तो ये जरा सा लिख के रखिएगा आप, नए new epoch had started after the end of the ice age period, Holocene period जो अभी तक चल रहा है, this is the Holocene period हमारा चल रहा है। ओके, सो इसके पहले जो था that was Pleistocene Pleistocene period था, प्लेस्टीन पीरियड था। I don't know उसका स्पेलिंग कैसे है exactly, but I as you can see the images जो मैंने ये पोस्ट में डाले हैं। सो ये सारे अलग अलग पीरियड्स है, ये अलग अलग ईरा के नाम है, उसके अंदर पीरियड्स के नाम है। ये हमने अर्थ के एज के हिसाब से नाम दिया हुआ है, ये सारे अर्थ के एज के हिसाब से नाम है, यानी जियोलॉजिकल एज के हिसाब से नाम है। सो, अभी का पीरियड जो हमारा चल रहा है, जो 11,000 साल से चल रहा है, दैट इज होलोसीन पीरियड कहा जाता है। In the beginning of Holocene, glaciers begin to melt and the water volume in the water bodies like rivers and ocean increased. तो धीरे धीरे आइस मेल्ट होने लग गया एंड रिवर्स में और ओशंस में पानी की मात्रा बढ़ गई। As a result, the availability of animals and vegetations for food increased, जिससे अलग अलग वेजिटेशंस एनिमल्स बढ़ने लग गए। This period had also witnessed extinction of species of gigantic animals like mammoth. जैसे कि फोटो आप ये देख सकते हो, मैमोथ वगैरह बड़े बड़े जो इतने बहुत ही विशाल, बहुत ही वास्ट बड़े से जो जानवर है वो सारे एक्सटिंक्ट हो गए, एक्सटिंक्ट हो गए क्योंकि ये लोग कोल्ड क्लाइमेट के लिए बने थे।
However, varied species of fish and small animals like goat, sheep, deer, etc. were amply available for food. लेकिन अब इनके बदले में दूसरे बहुत सारे अलग-अलग एनिमल्स एंड स्पीशीज अवेलेबल हो गए हमारे लिए। The heavy tools of the Paleolithic times were of no use either for the fishing or for hunting small animals. अब जैसे कि मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि पुराने टूल्स अब कोई काम के नहीं रहे, जो पेलियोलिथिक टाइम्स के टूल्स थे अब कोई काम के नहीं रहे। अब हमें नए टूल्स चाहिए, इसलिए हमने नए नए टूल्स बनाना चालू किया, जो कि ऊपर हम लोग देख चुके हैं tools. The technique of removing long stone blades have been developed in the upper Paleolithic age. The Mesolithic age, the same techniques was used and blades as small as fingernails, नाखून जितने छोटे-छोटे साइज के, अ, ब्लेड्स बनाना हमने स्टार्ट किया। Make tools. These blades known as microlith, उसे माइक्रोलिथ कहा जाता है, were hafted, hafted यानी बांधा जाता है, अटकाया जाता है, wooden tips of the, on the tips of the wooden bone shafts और in the grooves made on that shaft. तो या तो बोन का टुकड़ा, हम जो बोन हमें हड्डी वगैरह मिली है उसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग एज ए टूल, उसके ऊपर हमने कहीं अटका रखा हुआ है, या तो हमने वुड वगैरह उसके ऊपर हमने अटका के रखा हुआ है ये ब्लेड्स को, छोटे-छोटे नाखून साइज के ब्लेड्स को। Thus, modified composite tools like fishing harpoons, spears, arrows could be made. जिसे हम लोग फिश पकड़ने के लिए हमारे पास अलग-अलग स्पीयर, हार्पून्स वगैरह आने लग गया, अवेलेबल होने लग गया। Ample cereals, fruits grown naturally were available. अब आइस एज नहीं है, वेजिटेशन हो रहा है हर जगह पे, सो अलग-अलग सीरियल्स, फ्रूट्स ग्रो हो रहे हैं जो हमें पता पड़ रहा है। Tools like sickle, scythe were made by hafting microlith for harvesting the cereals and fruits. अब उसको काटने के लिए, झाड़ वगैरह काटने के लिए तो साइथ ये एक टूल का नाम है, as you can see the image. Scythe, sickle ये सब हमने बनाना शुरू किया अलग-अलग वुड और बोन एंड अलग-अलग माइक्रोलिथ का इस्तेमाल करके। Thus the technology evolved, ये हमने क्या किया, इवोल्यूशन करे, टेक्नोलॉजी इवॉल्व कर दिया हमने। The techniques of hunting, obtaining food improved, food became available in plenty. This resulted in making the Mesolithic people to stay at one place for a longer time of the year. तो अब हम लोग एक जगह पे ज्यादा देर रुकने लग गए, धीरे धीरे हम लोग जो वॉन्डरर्स थे अब हम सेटल होने लग गए। Harvesting of natural grown cereals led them into systematic cultivation. The technique of agriculture and pastoral operations continued to evolve. The nature of this operation is such that farmer is compelled to settle down permanently near the cultivated land. He does not need to go out in search of food. This is how the villages were settled on a permanent basis. This prepared the ground for the rise of Neolithic age. This transition was drawn over a prolonged period. Nevertheless, consider radical changes in the way of life during the Neolithic age. The Australian archaeologist Gordon Childe coined the term Neolithic Revolution. तो एकदम सिंपल पूरा जो ऑलरेडी मैंने आपको बात बता दी है कि अब हम लोगों को भटकने की जरूरत नहीं है, अब हमें दूर दूर जाने की जरूरत नहीं है खाने के लिए। इंसान क्यों करता है ये सब? खाने के लिए करता है, पेट के लिए करता है, राइट। सो वो अब करने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब बैठे बैठे मैं यहीं पे एग्रीकल्चर सिस्टमेटिक मैं सीख रहा हूँ धीरे धीरे। मुझे एक ही बार में आ नहीं गया कि कैसे करते हैं पूरा एग्रीकल्चर, मैं धीरे धीरे सीख रहा हूँ और धीरे धीरे एनिमल हस्बेंड्री कर रहा हूँ, एनिमल्स को पाल रहा हूँ, डोमेस्टिकेट कर रहा हूँ, प्लांट्स के बारे में सीख रहा हूँ, उसे एग्रीकल्चर में यूज कर रहा हूँ, कल्टीवेट करना सीख रहा हूँ। ये सब करके मैं एक ही जगह सेटल हो रहा हूँ और यही चीज बन जाता है हमारा NEOLITHIC AGE के लिए रेडी। हम लोग अब नेक्स्ट स्टेज में जाने वाले हैं, NEOLITHIC AGE में जाने वाले हैं। तो उसका ये इसको कहा गया है नियोलिथिक रिवॉल्यूशन कहा गया है, जिस ये टर्म दिया था गॉर्डन शील्ड, शील्ड या चाइल्ड या पता नहीं इनका प्रोनाउंसिएशन क्या होगा। ये एक आर्कियोलॉजिस्ट है ऑस्ट्रेलिया के, उन्होंने ये नाम दिया था कि ये जो पीरियड है उसे नियोलिथिक रिवॉल्यूशन कहा जाता है, जब इंसान रेडी हो रहा था, मेसोलिथिक वाले रेडी हो रहे थे नियोलिथिक में जाने के लिए। Okay, FIRST FARMERS of India, तो लेट्स रीड अबाउट दैट। अब FIRST FARMERS, तो यही अब नियोलिथिक में आ चुके हैं हम लोग, FIRST FARMERS हो गए हम लोग सब। नियो मीन्स न्यू, ऑलरेडी मैंने आपको बता दिया। Lithic means stone. Neolithic age got its name because of the stone tools of completely new types, क्योंकि अब सारे टूल्स एकदम नए हो चुके हैं, अब पूरे टूल्स अब अलग। अब मुझे एग्रीकल्चर के लिए अलग तरीके के टूल्स चाहिए, जो मैं एनिमल को पकड़ रहा हूँ, एनिमल को मार रहा हूँ, वो टूल्स अब मेरे एग्रीकल्चर में काम नहीं आ रहे। तो जरा ये कॉमन सेंस समझिए आप। So it included short long heads of axe, अलग अलग साइज के एक्स, मेड ऑफ पॉलिश स्टोन। अब अब पॉलिश, पहले के टूल्स एकदम खाली पत्थर का शेप थोड़ा सा दे दिया हमने, बस शार्प है बस। अब पॉलिश कर रहे, एकदम मस्त पॉलिश कर रहे हैं उसको। पॉलिश स्टोन रिंग्स वगैरह। Axe heads were hafted on wooden shafts and used for cutting trees, scraping wood to give it a desired shape, etc. It was essential to clear the jungles by felling trees in order to obtain land for cultivation and settlement. The new tools came handy for this work. So अब ट्रीज uh, काटने के लिए हमें टूल्स uh, चाहिए, तो उसको हमने ट्री एक्स वगैरह अलग अलग बनाए। अब ट्रीज क्यों काटना है वो भी बताया उन्होंने, जंगल क्लियर कर रहे हैं क्योंकि वहां पे ही फार्मिंग होगा, फर्टिलिटी वाली चीज पे फार्मिंग होगा, कल्टीवेशन होगा, और वो काट के वुड वगैरह पे हम लोग सेटलमेंट्स के लिए हम लोग घर बनाएंगे अलग से जगह, ये सब। सो ये सब हम लोग करने लगे और ये टूल्स अब बहुत ही काम आने लगे, हैंडी यानी बहुत ही काम आने लग गए हमारे हर काम के लिए नए टूल्स सारे। We have already seen that the site of Mehrgarh came into existence around 7000 before Common Era. This site is of great importance among the Neolithic villages in the Indian subcontinent established by the first farmers. तो याद रखना नियोलिथिक विलेज साइट मेहरगढ़ जो हमने ऊपर ऑलरेडी देखा, बलूचिस्तान में जो आज में पड़ता है, प्रेजेंट पाकिस्तान बलूचिस्तान में ये जगह है, ये हमारे नियोलिथिक विलेज की पहली साइट जहां पे पहले फार्मर्स है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, ये सब history I would like to tell you guys, जो लोग यूपीएससी वगैरह सोच रहे हैं, यूपीएससी करना, पब्लिक सर्विस uh, में जाना, ये सब एग्जाम्स के लिए जो सोच रहे हैं, कोई भी कॉमन एंट्रेंस एग्जाम के लिए सोच रहे हो, ये सारा HISTORY क्वेश्चंस पूछा जाता है उसके अंदर। ओके, सो ये सब लाइक you know अभी से ही आप अगर नोट्स बनाओगे, ये सब याद रखोगे, सीख लोगे, आपको आपके फ्यूचर में काम आने वाला है। ओके, सो याद रखिएगा ये सब। द केबीसी में भी काम आ जाएगा अगर आप केबीसी में जाओगे तो कभी। Okay, so let's read ahead. The Mehrgarh farmers cultivated barley and wheat. तो ये लोग भी क्या उगाते थे? बार्ली वीट उगाते थे, सबको पता है, हमने अब ये जान ही लिया है। There is another site of a Neolithic village that is contemporary to Mehrgarh. तो एक और कोई साइट है जो मेहरगढ़ के साथ ही दूसरे टाइम दूसरी जगह पे उत्तर प्रदेश में जो डेवलप हुई थी। The site was found at Lahura Deva, Lahura Deva in Sant Kabir Nagar district of Uttar Pradesh. तो उत्तर प्रदेश में कबीर नगर संत डिस्ट्रिक्ट के यहाँ पे लाहुरा देवा करके एक साइट मिली थी, जो कि मेहरगढ़ में जब साइट थी उसी टाइम पे ये भी माना जाता है हुआ था। In Maharashtra, the Mesolithic men existed during 10,000 to 4,000 before Common Era. He stayed in natural caves and under rock shelters. He moved along the river banks. He made microliths from siliceous stones. However, no evidence of purely Neolithic sites have been found in Maharashtra. What we have instead are the Chal- Chalcolithic villages. The Chalcolithic people were the first farmers of Maharashtra. Inamgaon in the Shirur Taluka of Pune district is an important site of village of Chalcolithic farmers in Maharashtra. So अब कह रहे हैं कि महाराष्ट्र में अगर बात करें तो महाराष्ट्र में कोई नियोलिथिक की साइट हमें नहीं मिली है, लेकिन मेसोलिथिक मैन यहाँ पे मौजूद था। 10,000 से 4,000 बिफोर कॉमन एरा ये मौजूद था। वो रॉक शेल्टर्स में रहता था, नेचुरली जो केव्स बने हुए हैं वहां पे रहता था। हमारे यहाँ पे संजय गांधी नेशनल पार्क बोरीवली में वहां पे केव्स है काफी, सो वहां पे रहता था। तो वैसे सब जगह पे रहता था, रिवर बैंक्स को फॉलो करके वो रहता था। ओके, वहीं पे ट्रैवल करता था। वो सिलिशियस स्टोन, सिलिशियस यानी कि जो सिलिका से, जो जिसके अंदर सिलिका होता है, बेसिकली रिवर के आसपास जितने स्टोन्स होते हैं उसके अंदर क्वार्ट्ज, सिलिका, ये सारी चीजें मौजूद होती है, उसे सिलिक, सिलिशियस स्टोन्स कहा जाता है। वो स्टोन्स के वो माइक्रोलिथ यानी कि टूल्स वगैरह बनाता था। ओके, एंड, uh, हमारे यहाँ पे नियोलिथिक साइट नहीं मिली महाराष्ट्र में। इसके अलावा हमें Chalcolithic villages, Chalcolithic people were the first farmers माने जाते हैं। चालकोलिथिक एज क्या है, चालकोलिथिक विलेजेस क्या है, ये पूरा हमें नेक्स्ट चैप्टर में, नेक्स्ट टू चैप्टर्स में आगे डिटेल में आने वाला है, तो यहाँ पे हम डिटेल में नहीं जाएंगे। बस आपको ये बात यहाँ पे फिलहाल समझनी कि हमारे यहाँ पे मेसोलिथिक मैन था महाराष्ट्र में, नियोलिथिक साइट्स हमारे यहाँ पे नहीं मिले थे। एंड हमारे यहाँ पे फार्मिंग, महाराष्ट्र में पहली फार्मिंग चालकोलिथिक फार्मर्स लोग ने किया था, जो पुणे डिस्ट्रिक्ट के शिरूर तालुका में हमें उसका इनाम गांव नाम का कोई जगह है वहां पे, वहां पे हमें उसका एविडेंस मिला हुआ है। एग्रीकल्चरल सेटलमेंट्स ऑर्गेनाइजेशन एडमिनिस्ट्रेशन, अब हम, अब हमने चालू तो कर दिया, अब इसका कैसे अब हम सेटल हो रहे हैं और उसको ऑर्गेनाइज कर रहे हैं, एडमिनिस्टर कर रहे हैं, उसके बारे में हम पढ़ेंगे।
Researchers have attempted to estimate the population of Neolithic villages with the help of various mathematical and statistical models. With the help of those estimates, we may gather some idea with regards to population composition of those villages. When Mesolithic people were witnessing the transition from nomadic, semi-nomadic life to settled life, there could have been 25 to 40 people in any group. तो अब बोल रहे हैं कि रिसर्चर्स लोग ने बहुत अलग-अलग mathematical, statistical models and datas and everything, uh, uh, tools का इस्तेमाल करके एक अजम्पशन लगाने की कोशिश की है कि कितने लोग रहे होंगे इस विलेज में, कितने लोग रिक्वायर है इस विलेज को चलाने के लिए, कितने लोग रिक्वायर है ये एग्रीकल्चर एक्टिविटीज पूरी करने के लिए। इस बेसिस पे उनका कहना है कि जब मेसोलिथिक पीपल जब, uh, नोमैडिक सेमी नोमैडिक से सेटलमेंट, सेटलमेंट में जा रहे थे तो करीब 25 से 40 लोग हो सकते हैं एक ग्रुप के अंदर। Life dependent on regular cultivation would need the number to increase at least 50। और जब वो लोग रेगुलर कल्टीवेशन में अगर सेटल हो गए एकदम अच्छी तरह से तो कम से कम 50 लोग उन्हें चाहिए उस चीज को चलाने के लिए। A village with an at least population of 100 could meet the needs of individual members who would be completely dependent on agriculture and animal husbandry. और एक अगर विलेज की बात करें तो कम से कम एक विलेज में 100 लोग का पॉपुलेशन होगा, तभी जाके हर एक इंसान की आपस में सारी नीड्स पूरी हो जाती है। अगर सब लोग कुछ ना कुछ एग्रीकल्चर कर रहे, कुछ एनिमल हस्बेंड्री कर रहे, कुछ और कर रहे, ऐसे करके एक दूसरे को सपोर्ट करते हुए 100 जन चाहिए एक विलेज को चलाने के लिए। तो इस तरह से उन्हें एक एस्टिमेशन लगाया हुआ है। Neolithic villages were small in size. Neolithic बहुत ही छोटे थे साइज में। Permanently occupied dwellings mostly round huts. तो उनके परमानेंट ड्वेलिंग्स क्या थे? ड्वेलिंग यानी जहां पे रहते हैं, तो खास करके ज्यादा करके राउंड हट्स में रहते थे वो लोग। Were characteristics of these villages. Other than these dwellings, some places in the central part of the villages were perhaps used as common storage places of food grains and other things. तो ये खुद के घर में तो रहते थे, लेकिन कुछ चीजें थी जैसे ग्रेन्स वगैरह, सीरियल्स वगैरह हो गया, वो लोग सब लोग साथ में स्टोर करते थे, एक कॉमन स्टोरेज प्लेस होता था, ऐसा माना जाता है। This internal settlement pattern of the village indicates that the transaction related to food production were centrally controlled. तो ये हमें प्रूफ देता है कि जो फूड प्रोडक्शन था, फूड एग्रीकल्चर जो एक विलेज में एग्रीकल्चर हो रहा था, उसका जितना भी ग्रेन्स वगैरह जमा हो रहा था वो सेंट्रल जगह पे लोकेटेड था। इसका मतलब ये होता है कि उसका जो सब में डिस्ट्रीब्यूशन होगा, सबको जो बांटा जाएगा, उसका जो ट्रांजैक्शन होगा वो एक पर्टिकुलर सेंट्रल लोकेशन से कंट्रोल हो रहा था। हर कोई इंडिविजुअल अपना अपना खुद का चला रहा वैसा नहीं था। ओके, कोई एक सेंट्रली कंट्रोल कर रहा था उसे। So accordingly, a hierarchical chain of power position must have been established. At the same time, other social norms were also established. तो अब कह रहे कि अगर कंट्रोल करना है तो इसका मतलब एक चेन बन गया होगा, एक हायरार्की बन गई होगी कि अगर, अ, मतलब बेसिकली वो लोग बात कर रहे हैं एक विलेज के अंदर एक सरपंच बना दिया होगा, एक चीफ बना दिया होगा, एक, अ, हेड बना दिया होगा, हेड के अंदर दो लोग काम कर रहे हैं, उनके अंदर चार लोग काम कर रहे हैं, ऐसा कुछ एक हायरार्की सिस्टम उन्होंने बना दिया होगा, ऐसा इनका कहना है। सो एंड और उसी के साथ साथ दूसरे उनके और सोशल नॉर्म्स जो है, फैमिली कैसे रहेगी, खुद का घर, खुद का ये, वो सब चालू हो गया होगा। For example boundaries of individual household, खुद के घर की बाउंड्री फिक्स है, इसके घर वो उसके घर नहीं जाना, ये बाउंड्री है, मेरा घर है। सो, वैसा टाइप ऑफ चा, चालू हो गया होगा system. Families, ownership of land, ये लैंड किसकी है, food production to meet the needs of individual household family, rules of kinship, कौन रूल करेगा उसके इतने लोगों को कौन रूल करेगा, the tradition of the imparting training of unique family skills of production of the younger members is supposed to have begun as early as the Neolithic times. तो यही वो टाइम है जब माना जाता है कि जिसका, जिसका फैमिली मेंबर कोई फार्मिंग में है तो उसके बच्चे को फार्मिंग सिखाई जाएगी, ये सिस्टम चालू हो गया। मतलब जो पर्सन जिस चीज में स्किल में माहिर है वो अपने बच्चों को अपने इसमें कैसे, उसमें फैमिली को कैसे इन्वॉल्व करे, ये सिस्टम तब से चालू हो गया, ऐसा माना जाता है। In other words, it may be said that hierarchical social and family structure and the concept of inheritance have its roots in the Neolithic times. तो दूसरी भाषा में अगर कहा जाए तो ये जो पूरा सिस्टम है कि ब-, अ, पापा ये करते तो बेटा भी ये करेगा, ये वाला सिस्टम जो है, और इनहेरिटेंसी यानी कि प्रॉपर्टी जो अपने बेटे में जा रही है उसका आगे जा रही है, ये पूरा सब सिस्टम, ये जो सब पूरा है, ये पूरा सब नियोलिथिक टाइम से शुरुआत हो गई है, करीब 10,000 years, 8,000 years approximately तब से ये सारी चीज की शुरुआत हो गई है। The culture known as Jomon, Jomon culture या जोमोन कल्चर, जो भी इसका प्रोनाउंसिएशन है, of Japan was a Mesolithic culture. तो मेसोलिथिक का एक कल्चर है जोमोन कल्चर जापान का, जहां पे वो लोग POTTERY बनाते थे, पॉट्स बनाते थे। एक्सेप्ट दिस एग्जाम्पल, ये छोड़ के, जापान की ये कल्चर को छोड़ के दुनिया में हर जगह pottery, everywhere in the world pottery, making of pottery seems to have begun in the second phase of Neolithic period. तो नियोलिथिक का भी हमने पीरियड वाइज उसे फर्स्ट फेज, सेकंड फेज ऐसा डिवाइड करके रखा हुआ है। तो काफी लेट, यानी कि जापान वाले लोग ने POTTERY, जोमोन वाले, जोमोन कल्चर जो था जापान का, उन्होंने बहुत पहले मेसोलिथिक में ही POTTERY बनाना स्टार्ट कर दिया था। तो उसको छोड़ के दुनिया में हर जगह पे POTTERY NEOLITHIC AGE में चालू हुई, वो भी second phase of Neolithic period. Pottery making along with the polished stone tools is supposed to be an essential characteristics of Neolithic culture. तो नियोलिथिक को मेसोलिथिक से अलग करने वाला क्या अगेन पॉइंट क्या है? Pottery making and stone tools को पॉलिश वगैरह करना, ये सारा पॉइंटर्स है जो मेसोलिथिक और नियोलिथिक को अलग करता है। Earthen pots were used for the purpose of cooking, serving food and for storage. तो हमने पॉट्स बनाना शुरू किया, उसमें खाना बनाना, खाना पकाना चालू किया, उसको खाना स्टोर करना चालू किया, ये सब हमने करना चालू किया। In the beginning this pots were handmade, पहले हाथ से ही बनाते थे pots. At the later stage wheel made pottery was introduced. तो अब तक हमने व्हील का इन्वेंशन नहीं किया था, okay, so wheel stage pottery हमने काफी लेट किया है।
The Neolithic pottery in the beginning was in monochrome. Monochrome मतलब सिंगल कलर में ही होता था। तो अब धीरे धीरे हम लोग उसको भी डिजाइनिंग उसके अंदर और आर्टिस्टिक हम होते जा रहे हैं। देखो हम धीरे धीरे आर्टिस्टिक क्रिएटिव होते जा रहे हैं। With a burnished surface, burnished surface यानी कि उसको पॉलिश वॉलिश करके अच्छे से उसको एकदम और मस्त करते जा रहे हैं हम लोग। पहले सिंगल कलर में था और उसको डिजाइन वगैरह कर रहे हैं। Some pots have carved design, carved design मतलब उसके अंदर खोद खोद के अंदर हमने डिजाइन बनाया हुआ है। Also the techniques of stamping and applique work, stamping यानी उसके ऊपर हमने कुछ डिजाइन का हमने फोटो प्रिंट मार दिया, तो स्टैंपिंग या पैटर्न कुछ बना दिया, या क्ले का इस्तेमाल करके उसके ऊपर हमने कुछ चिपका के बना दिया। तो ये सब अलग-अलग हम लोग क्रिएटिव काम करने लग गए POTTERY मेकिंग के अंदर। ये अब एक अच्छा खासा स्किल हो चुका है। Gradually, Neolithic people began to decorate their pots with painted designs. Thus, in the latter half of the Neolithic age, pottery making had become an art that required special skills. तो अब ये हर किसी के बस की बात नहीं है, ये एक आर्ट हो चुका है, अब ये एक स्किल हो चुका है जो आपको सीखना पड़ेगा तो ही आप उसमें जा सकते हो। ऐसा To master the art of pottery making, one needs to possess knowledge of the following. तो आपको यहाँ पे स्टेप्स दिए हैं कि एक पॉट मेकर को क्या-क्या आना चाहिए तो ही वो बना सकता है। To know the source of clay of excellent quality, अच्छा क्वालिटी का क्ले कहाँ मिलता है पॉट बनाने के लिए। To manage to obtain clay, अब वो मिलता तो है वहां से लेके आना, manage to obtain that. To knead and prepare the clay for pottery production, knead यानी उसको लाइक you know बेलना ऐसा करके पूरा जो भी बनाते उसको आटा जैसा पूरा। Prepare the clay for the pottery production. To be able to turn the pot into desired shape, जैसा हमें शेप दिमाग में है, जैसा हमें चाहिए वैसा शेप में उसको टर्न करना। To have artistic skill for decorating, उसको डेकोरेट करने के लिए आर्टिस्टिक स्किल्स होना। To know the technique of baking, उसको बेक करना पड़ता है तो प्रॉपर टेम्परेचर पता होना चाहिए, 850 टू 900 डिग्री सेल्सियस पे वो बेक किया जाता है, तो ये सब पता होना चाहिए तभी, तभी ये स्किल अच्छे खासा आप कर सकते हो। The class of skilled potters equipped with essential knowledge of all stages of pottery making was already established in the second phase of Neolithic period. Ancient pottery can throw light on various aspects of ancient cultures. We get to know about the cultural history, material richness of the place where it is found. With the help of pottery, we can, uh, also know about the contacts of the residents of the place with other cultures. तो ये बात का एविडेंस हम लोग पहले के चैप्टर्स में भी एक बार देख चुके हैं टेंथ में कि कैसे यहाँ की साइट्स कहीं और मिले थे, यहाँ के साइट्स की चीजें मटेरियल्स कहीं और साइट्स पे मिले थे, ये सारा हम देख चुके हैं पहले। डांसिंग डॉल अगर आपको याद होगा, डांसिंग फिगरिन अगर आपको याद होगा तो। सो, ये चीज हमें बता रहा है, ये कह रहे हैं लोग कि POTTERY एक स्किल हो चुका है पहले तो अब, और, अ, उसके लिए क्रिएटिव, अ, टैलेंट्स चाहिए पहले तो। एंड ये अब, अ, अ, हमें बताता है, POTTERY मेकिंग हमें बताता है, हमें एविडेंस देता है, हमारे लिए एविडेंस का काम करता है कि वहां के लोग, उस जमाने के लोग, कैसा उनका कल्चर था, कैसे वो लोग रहते थे, किन जगहों पे इनका सेम टाइप ऑफ अगर POTTERY हमें मिला तो हम बोल सकते हैं कि अच्छा इन्होंने आपस में कुछ लेन देन किया होगा, इसलिए यहाँ का पॉट टाइप मटेरियल वहां दूसरी जगह पे अवेलेबल है। तो ये सारी बातें हमें कल्चरल HISTORY और वो सारी चीज हमें पता पड़ती है।
The Neolithic period also saw a rise of other skilled artisan classes based on the specialized craft. It is apparent that the skill of making beads of various types was acquired by Neolithic artisans from the beginning. They made beads of various types of siliceous stones and shank shells. Okay, this is a tongue twister, shank shells, shank shells. Okay, so Neolithic के टाइम अब नॉट जस्ट POTTERY, उसके अलावा हम लोग बीड्स यानी कि गले की माला वगैरह बनाना चालू कर देते, हाथ में बीड्स पहन रहे हम लोग अलग अलग। सो ये हमने चालू किया था, अलग अलग स्टोन्स को शेप करके उसको स्मूथिंग करके अलग अलग जमा करके शेल, शैंक शेल्स यानी कि जो आपका जो आ, ये शंख होता है, सिंपली शंख होता है, शंख, उसको बना के माला वगैरह बनाना, उसको बना के कुछ ज्वेलरी टाइप बना देना या कहीं पे बांधने, हाथ में पहनने वाला बना, ये सब अलग अलग हमने टैलेंट सीख लिया था। ये सब स्किल्स अलग अलग थे जो आर्टिस्ट माने जाते थे वो जमाने के। Excavations at the Neolithic sites yield beads, waste material cast away during the bead making process, faulty and incomplete beads and the tools used for bead maker. The following are the stages of bead making. तो हमें एक्सकेवेशन यानी कि खुदाई करते वक्त, हमें नियोलिथिक साइट्स पे खुदाई करते वक्त अलग अलग इनकम्प्लीट बीड्स मिले, जो प्रूफ है कि यहाँ पे बीड मेकिंग चालू होगा, जो फेंक दिए गए थे, अच्छा ये बीड अच्छे से नहीं बना तो उसे फेंक दिया गया है, ये सारा हमें पता पड़ा है, जिससे हमें पता पड़ा है कि और जो बीड बनाने के लिए पूरा टूल्स वगैरह चाहिए वो सब मिला हुआ है। क्या पूरा प्रोसेस है, स्टेजेस है, वो यहाँ पे दिया है। To know the source of siliceous stones and shanks shells, so कहाँ पे ये स्टोन्स मिलते हैं, ये कहाँ से हमें पत्थर लाने, सिलिकॉन स्टोन्स लाने हैं और वो शेल्स वगैरह कहाँ मिलेंगे हमें बीड्स बनाने के लिए। To obtain the raw material, तो पूरा ऑब्टेन उसको और बनाने के लिए रॉ मटेरियल जो भी चाहिए, उसके अलावा हमें थ्रेड टाइप या रोप टाइप या जो भी होगा। To transport the raw material to the manufacturing site, कहाँ बनता है वहां पे ये ट्रांसपोर्ट करना। To manufacture finish beads from the stones of irregular shape and the core of the shank shells, the artisan have to be conversant with every stage of the beading manufacturing. तो अब बोला है कि एक आर्टिस्टन को हर एक प्रोसेस में बहुत ही इन्वॉल्व होना पड़ता है, स्टार्ट से लेके एंड तक, फिनिश्ड बीड्स को पूरा एकदम पॉलिश्ड वगैरह इरेगुलर शेप से अच्छे खासे शेप में लेके आने तक का पूरा प्रोसेस में वो इन्वॉल्व रहता है। In brief, agriculture production as well as production of agriculture tools, pottery, beads, etc. is a chain of various skill-based operations which are completed step by step. It is a complex system which calls for systematic division of labor, training of people for various skills. This process leads to the craft specialization and creates a various class of skilled artisans. तो ये पूरे इतनी सारी बातों का बताने का मुद्दा सिर्फ ये है कि यही पूरा चीज है। एग्रीकल्चर एक स्किल हो चुका है, हर कोई एग्रीकल्चर नहीं कर सकता, सबको नहीं आता है, उसका एक स्टेप्स है, उसका एक फिक्स स्टेजेस है जो फॉलो करना है। Bead making, pottery making, agriculture के टूल्स बनाना, अलग अलग जितने भी ये सारे ऑपरेशंस हो रहे हैं, अलग अलग चीजें हो रही है, ये फिक्स स्टेप बाय स्टेप एक स्किल है, आर्टिस्ट आर्टिस्ट का काम है। इसमें काम डिवाइड किया जाता है कि तुम पॉलिश करोगे, तुम कलेक्ट करोगे, तुम ट्रांसपोर्ट करोगे, तुम कलर करोगे, तुम डिजाइन बनाओगे। तो ये डिवीजन ऑफ लेबर, इसमें ट्रेनिंग करनी पड़ती है और ये पूरा एक स्पेशलाइज्ड क्राफ्ट में कन्वर्ट होते जा रहा है, स्किल्ड आर्टिस्टन में पूरा कन्वर्ट होते जा रहा है। नेक्स्ट है trade and transport. The nomadic semi nomadic groups of Mesolithic people had a system of barter among themselves. तो पहले के जमाने में मनी कंसेप्ट तो था नहीं, हमने पहले भी ये बात किया हुआ है, बार्टर सिस्टम करते थे, हमने ये ओसी वाले में बात किया रहेगा तो आर्ट्स वालों को नहीं पता होगा कि बार्टर सिस्टम करते हैं। बार्टर सिस्टम यानी कि हमने एक सामान मेरे पास है, तुम्हारे पास नहीं है, मेरे पास राइस है, मैं राइस उगाता हूँ, आप वीट उगाते हो, तो मैं आपको कहता हूँ मेरा एक बोरी राइस ले लीजिए, आप अपना एक बोरी वीट मुझे दे दीजिए। This is called barter system. The wheel was not yet invented. मैंने आपको ऑलरेडी बोला व्हील अभी तक इन्वेंशन नहीं हुआ था। It means that the means of mechanical transport were not available to them. यानी कि व्हील नहीं था तो बुलक कार्ट वगैरह अभी तक कंसेप्ट नहीं है कि आप ट्रांसपोर्टेशन आसानी से कर लो। In the later half of the Neolithic age, people had started using beast of burden for transporting goods. Beast of burdens यानी कि मेरे ऑक्स, गाय वगैरह जो भी है जो मुझे पुलिंग वर्क में काम आते हैं, ऑक्स कार्ट वगैरह बनाना, बुलक कार्ट वगैरह बनाना, डोंकीज का इस्तेमाल करना, हॉर्सेस का इस्तेमाल करना, ये सब बीस्ट ऑफ बर्डन कहे जाते हैं जो मुझे काम आते हैं ट्रांसपोर्ट एग्रीकल्चर में। ओके, सो ये हमने बाद में यूज करना सीख लिया था। Tools like axe, scrapers, chisel enabled Neolithic people to cut trees and to work on wood. तो हम लोग वुड काटते थे, हम लोग हम लोग ट्रीज काटते थे, जगह चाहिए हमें, हमने ऑलरेडी देखा फर्टिलाइजिंग लैंड चाहिए हमें, फार्मर्स फार्मिंग करने के लिए हमें फर्टिलिटी वाला लैंड चाहिए, तो ट्रीज काट के ही वो एरिया हम जगह यूज करते थे, उसके लिए हम लोग टूल्स इस्तेमाल करते थे, axe, scrapers, chisels. Most probably round shape pieces of wood logs were used as wheels. तो हमें वुड का लॉग जो होता था वो राउंड है ऑलरेडी, तो हमने वो देखा कि ये राउंड है, ये घूम रहा है, तो उसको हम लोग शायद से इस्तेमाल करते थे व्हील की तरह, और धीरे धीरे उसको हमने किसी ने सोचा इसका साइज छोटा कर दो तो व्हील बन जाता है एग्जैक्टली। तो ये कुछ आइडिया करके हमने व्हील का इन्वेंशन किया है, ऐसा हमारा मानना है। Such round pieces can be easily gain momentum. The Neolithic people invented wheel and the technology they had developed so far underwent a revolution. और उन्होंने फिर व्हील का इन्वेंशन किया और धीरे धीरे जितना भी और व्हील के थ्रू हम करने लगे वो सब आ गया चेंजेस में। Neolithic people Neolithic people began to produce wheel made pottery. अब हम व्हील का इस्तेमाल करके POTTERY करने लगे। आपको पता होगा POTTERY के लिए व्हील इस्तेमाल होता है, व्हील घुमाया जाता है जिसके ऊपर क्ले वो लोग शेप अब इजीली कर पाते हैं। The wheel technology made it possible to produce pottery on a mass scale. अब पॉटर जो है बहुत फास्ट, बहुत ज्यादा पॉट्स बनाने लग गया कम समय में। The invention of wheel made it possible to obtain raw materials from distant places. अब दूर दूर से भी हम व्हील के मदद से ट्रांसपोर्ट करके सामान लेके आ सकते हैं कम समय में।
It became easier to send the finished goods to distant markets, और अब फिनिश गुड्स को दूर दूर के मार्केट्स में भी हम भेज सकते हैं। It help to develop the trade and transport, और इसी से ये क्या हो गया, पूरा घूम फिर के ट्रेड ट्रांसपोर्ट डेवलप हो चुका है। देखिए एक फोटो दिया बहुत प्यारा सा, ये माना जाता है कि इस तरह का ये व्हील हमने इस तरह से वुडन लॉग ही है ये पूरा, इस तरह का ये व्हील हमने यूज किया होगा। नियोलिथिक व्हील मिला हुआ है, शायद इस तरह से उन्होंने ये वुड लॉग कट करके उन्होंने व्हील बनाया हुआ है। कितना पुराना है इसका कुछ हमें आइडिया नहीं है। सो, इसी के साथ हमारा बिगिनिंग ऑफ अर्बनाइजेशन अब चालू होगा। अब हमने ट्रेड वगैरह सब चालू कर दिया, हम लोग बेड सेटल हो चुके हैं। अब अर्बनाइजेशन यानी कि अब हम धीरे धीरे और बेटर घर वगैरह विलेज वगैरह फॉर्म करके अर्बनाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। After settling down at one place for a long time, a feeling of ownership arose among the Neolithic people. तो एक ओनरशिप की ये आ गई, ये मेरा घर, ये मेरी लैंड, ये मेरा एरिया, ये मेरा गांव, ये मेरे लोग। तो ये ओनरशिप की एक क्वालिटी आ गई अंदर। Feeling was focused on the individual dwellings and the piece of land cultivated by them. तो ये अब जो लैंड पे वो कल्टिवेट करते हैं उसके ऊपर ये फीलिंग आ गई, ये मेरी लैंड है, मैं इस पे कल्टिवेशन करता हूँ, मैं एग्रीकल्चर करता हूँ। This has been the has been already mentioned in the context of social organization and administration. Eventually, the villages expanded. Along with it, awareness of collective land holdings and village boundaries became prominent. अब धीरे धीरे ये सब बढ़ते गया, विलेज एक्सपांड हो रहे और उसी के साथ साथ ये सब बहुत ही फिक्स एडमिनिस्ट्रेटिव कलेक्टिव लैंड का सब रूल्स रेगुलेशंस बन गए कि कौन सी लैंड किसकी है, कौन सी लैंड किसकी कॉमन है, कौन किसके लैंड पे रूल नहीं करेगा वगैरह वगैरह, रूल्स एंड बाउंड्रीज क्रिएट हो गए। Thus, it was felt that village community had a natural right over the immediate territory around the village periphery. So अब इससे एक इससे डायरेक्ट ही आया कि जिस विलेज के आसपास की जो एरिया है वो उस विलेज का बिलोंग करता, दूसरे वाले यहाँ पे आके नहीं कुछ कर सकते हैं। सो विलेज की पेरीफेरी, पेरीफेरी यानी उसके आसपास का जितना एरिया है वो डायरेक्ट वहां पे जो चीजें अवेलेबल है नेचुरल रिसोर्सेज वो उस विलेज का हक है। ऐसा एक अपने आप एक कंसेप्ट क्रिएट हो गया। This kind of awareness of natural right over a particular region is known as territoriality. तो ये जो एक ये जो फीलिंग है जिसके अंदर हम हमारे आसपास की चीजें अपने समझते हैं, जैसे कि आप भी कॉमन सेंस है, आपकी बिल्डिंग के बाहर की जगह या बिल्ड घर के बाहर की जगह आप समझते हैं नहीं नहीं ये मेरा एरिया, ये मेरा घर का एरिया। तो ये ये जो ये जो फीलिंग है, ये जो अवेयरनेस है, इसे टेरिटोरियलिटी कहा जाता है। Rules and social norms were created in order to manage the collective resources, water sources, crafts dependent on it, trade and community life, etc. अब मैंने जैसे ऑलरेडी आपको बता दिया, रूल्स रेगुलेशन बन गए, उसके बाद कैसे ये सब इस्तेमाल किया जाएगा, कैसे इसको यूज किया जाएगा वगैरह वगैरह। Consequently, rituals and their details gained importance. The need of managing, keeping records of trade, rituals, writing systems and administrative machinery developed. तो एकदम अब ओवरऑल बता रहे हैं, देखो इतना फास्ट हुआ नहीं था ये सब, ये अब ओवरऑल हमें काइंड ऑफ समरी एंड कर रहे हैं, चैप्टर एंड कर रहे हैं कि कैसे हम लोग चल रहे हैं आगे। तो धीरे धीरे अब हमने देखा कि हमें अब लिख के रखना पड़ रहा है कुछ, हमें राइटिंग सिस्टम हमने डेवलप कर दी, कुछ लिख के रखना पड़ रहा है कि अरे किसने कितना माल लिया, किसने कितना बेचा, किसने कितना दिया, किसका बार्टर सिस्टम कैसा हुआ। तो ये सब अब हमें सिस्टम रिकॉर्ड ये सब चालू करना पड़ रहा है।
It gave rise to administrative centers. इससे एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर्स का राइज, यानी वो लोग अब एडमिनिस्ट्रेटिव सेंटर बन गए, यहाँ जहाँ पे आप जाके सब लिखा रहे हो, सब वो लोग बैठ के पूरा हिसाब रख रहे हैं। Such administrative centers attract a large number of population, which includes officials, people from various occupation. यहाँ पे अब लोग काम करने लग गए। As a result, periphery of the original settlement kept expanding and the cities came into being. और इसी के साथ साथ आपका रेंज ऑफ जो टेरिटरी बढ़ते जा रहा है और आप दूर दूर तक आपस में इन्वॉल्व हो रहे हो, एक्सपांड हो रहे हो और धीरे धीरे सेटलमेंट विलेजेस सिटीज में कन्वर्ट होते जा रहे हैं। Thus begin the process of urbanization in the Neolithic age. और NEOLITHIC AGE में जब जहां पे हमने कल्टीवेशन स्टार्ट किया था NEOLITHIC AGE के, उसी में धीरे धीरे हमने अब सिटीज बनाना चालू कर दिया है। In the next lesson we shall learn about the first cities in India. पहली सिटीज के बारे में हम देखेंगे। यहाँ पे बहुत प्यारा सा चैप्टर तो एंड हो गया, बहुत प्यारा सा चैप्टर था, बहुत इंटरेस्टिंग सा चैप्टर था। आई होप आपको मजा आया होगा। एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन के लिए ग्रीन बक्से में आपको अलग-अलग इंपॉर्टेंट साइट्स दिए हैं, नियोलिथिक साइट्स दिए, इंडिया में कहाँ कहाँ साइट्स है। बहुत प्यारा सा है ये, एक बार रीड जरूर करिएगा ये। Okay, so, uh, uh, that's it, that was the end of the session. First chapter हमारा इसी के साथ खत्म होता है। एंड, uh, इमेजेस आप ये सारे जो देख सकते हो, ये सारे मैंने नियोलिथिक साइट्स वगैरह की इमेजेस डाले हुए हैं। So enjoy the images, like the video, share the video, subscribe to the channel अगर आपने अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया है तो guys, and, and keep learning, keep sharing, keep, keep smiling guys. Thank you so much. Be home, be safe, take care. Thank you.